नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी का नाम है न्याय। एक दिन एक किसान अपने खेत के लिए पानी की तलाश कर रहा था। तब उसने अपने पड़ोसी से एक कुआं खरीदा। हालांकि पड़ोसी बहुत चालाक था। अगले दिन जैसे ही किसान अपने कुएं से पानी खींचने आया, पड़ोसी ने उसे पानी लेने से मना कर दिया। जब किसान ने पूछा कि क्यों, तो पड़ोसी ने जवाब दिया, मैंने तुम्हें कुआं बेचा है, इसका पानी नहीं, और कहकर चला गया। दुखी होकर किसान न्याय मांगने के लिए राजा के पास गया और उन्हें पूरी बात बताई। राजा ने उस किसान के पड़ोसी को भी बुलाया। राजा ने पड़ोसी से सवाल किया, जब तुमने किसान को कुआं बेच दिया है तो फिर तुम किसान को कुएं से पानी क्यों नहीं लेने दे रहे? पड़ोसी ने जवाब दिया, महाराज, मैंने किसान को कुआं बेचा है, लेकिन उसके भीतर का पानी नहीं। उसे कुएं से पानी खींचने का कोई अधिकार नहीं है। राजा उसे धूर्त पड़ोसी की चालाकी समझ गए। राजा उसे आदेश भी दे सकते थे, पर यह राजा का इंसाफ नहीं माना जाता। राजा ने उस पड़ोसी से कहा, देखो, जब से तुमने कुआं बेचा है, तुम्हें किसान के कुएं में पानी रखने का कोई अधिकार नहीं है। या तो तुम अपना किसान को किराया देते रहो या अपने पानी को तुरंत निकाल लो। यह जानकर कि उसकी योजना विफल हो गई, पड़ोसी से माफ़ी मांगी। उस दिन से किसान खुशी खुशी अपने खेत को पानी देने लगा। इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है, कभी किसी के साथ धोखेबाजी नहीं करनी चाहिए। Please like and subscribe my YouTube channel. Thank you.